PCM education centre पर आपका स्वागत है। यहाँ चलिए, यहाँ जो हम लोग को स्टार्ट करने वाले हैं, ये पार्ट थ्री होने वाला है और पार्ट टू तक है ना, पार्ट वन और पार्ट टू आपको कंप्लीट करवा दिए हैं और ये आपका पार्ट थ्री clock से संबंधित ये आपका पार्ट थ्री होने वाला है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग पढ़ने क्या वाले हैं, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। तो यहाँ जो clock से संबंधित reasoning है उसका ये पार्ट थर्ड है। और इस बार हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, तो इस बार जो हम लोग पढ़ने वाले हैं बउआ, यहाँ देख लीजिए, यहाँ पर लिखा गया है कि जो घड़ी है, घड़ी के घंटे एवं मिनट है ना, यहाँ पर लिखा गया कि घड़ी का जो घंटा वाला सुई होता है और मिनट के सुई के बीच कोण ज्ञात करने का तरीका है ना। तो यहाँ पर घड़ी में जो घंटा का सुई होता है और मिनट का सुई होता है उसके बीच के कोण हम लोग कैसे ज्ञात करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे आप समझिए इस प्रकार से है। जैसे मान लीजिए आप यहाँ पर कोई एक घड़ी बनाते हैं, इस तरह से घड़ी बना दिए हैं और मान लीजिए कि इसमें कुछ टाइमिंग आपका हो रहा है, है ना, कि घड़ी जो है इसमें कोई टाइमिंग आपको रिप्रेजेंट कर दिया कि लीजिए इस, इस, इस प्रकार से एक सुई यहाँ पर है, दूसरा सुई यहाँ है। अब इस दोनों के बीच का कोण आपको ज्ञात करना होता है। ध्यान दीजिए, इस दोनों के बीच का आपको कोण ज्ञात करना है। घंटे का सुई यहाँ पर कुछ दे दिया है और मिनट का सुई ये वाला हो गया, ये घंटा घंटे वाला सुई है, मिनट वाला सुई है। और इसके बाद यहाँ पर जैसे जो कोण बनेगा, ये कोण ज्ञात करने का तरीका आपको सीखना है। अच्छा यहाँ देखिए, यहाँ जो जिसे यहाँ पर एक एग्जाम्पल में आपको लिखे हैं, देखिए ग्यारह बजकर अड़तीस मिनट यहाँ लिखा गया है। तो ग्यारह बजकर अड़तीस मिनट मतलब ये ग्यारह घंटा हो जाएगा, ये तो आपको घंटा रहेगा और ये अड़तीस मिनट। तो इस समय ग्यारह बजकर जब अड़तीस मिनट आप लिखिएगा तो उस समय घंटे और मिनट के सुई के बीच है ना कितना डिग्री का कोण रहेगा। या यहाँ पर अगर आप रिप्रेजेंट करना चाहते हैं ग्यारह बजकर अड़तीस मिनट, तो आप कैसे रिप्रेजेंट कीजिएगा बताइए। यहाँ आपका लगभग, यहाँ तो आपका बारह होता है, यहाँ बारह रहेगा तो ग्यारह आपका यहाँ हो जाएगा और है ना, और इसके बाद यहाँ पर आपका होता है तीस और अड़तीस मान लेते हैं यहाँ है, तो बताइए किस प्रकार से रहेगा। तो ये सुई कुछ ऐसे रहेगा, देख लीजिए सुई ऐसे रहेगा। अब यहाँ पर इस दोनों सुई के बीच का कोण आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कोण ज्ञात करने के लिए सबसे पहले यहाँ जो लिखा गया टर्म है इसको समझना पड़ेगा। ये आपका पहला घंटे वाला है ना, इस घंटे को रिप्रेजेंट करता है, और दूसरा जो होता है वो वही मिनट को रिप्रेजेंट करता है। इसको बनाने का एकदम आसान सा विधि है, एक सिंपल सा ट्रिक है, बड़ी आसानी से इसको हम लोग बना लेंगे। जिसे आप समझिए, यहाँ पर एक ट्रिक आपको समझा रहे हैं, उस ट्रिक को आप पहले समझ लीजिए। अगर ट्रिक आपको समझ में आ गया तो फिर कोण आपसे आसानी पूर्वक निकल जाएगा। देखिए कोण निकालने के लिए आपको फॉर्मूला क्या यूज करना है, तो कोण ज्ञात करने के लिए बउआ एक सिंपल सा फॉर्मूला आपको यूज करना है, और फॉर्मूला यहाँ पर है, कोण बराबर कितना लिखे हैं, तीस एच। क्या लिखेंगे, तीस गो एच लिखना है, तीस एच यहाँ लिख देना है। और इसके बाद यहाँ पर क्या लिखना था, इलेवन बाई टू, यहाँ वास्तव में ऐसे लिखा गया है इलेवन बाई टू एम है, है ना, तीस गो एच। अच्छा यहाँ पर पहले इसको आप याद कर जाइए कि फॉर्मूला क्या है, इसके बाद आगे हम समझाते हैं। समझिए इसमें क्या लिखा गया है, तीस एच यहाँ पर लिखे हैं, यहाँ लिखा गया है इलेवन बाई टू, ग्यारह बटे टू, है ना, ग्यारह बटे दो लिखा गया है, यहाँ पर एम है। तो देखिए यहाँ पर तीस ये सब अंक है, है ना, यह संख्या है, इलेवन बाई टू यहाँ पर तो न्यूमेरिकल वैल्यू है, तो इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम इसको समझने में एच क्या है, तो एच यहाँ पर एक घंटा वाले सुई को आवर को रिप्रेजेंट करेगा, एक घंटा वाले सुई को रिप्रेजेंट करेगा, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर एम क्या है, तो एम मतलब मिनट है, एच मतलब घंटा है, ध्यान रखिएगा। यहाँ आवर है, यहाँ पर मिनट है। जैसे मान लीजिए कि आपको ये कहा गया है कि है ना ग्यारह बजकर तीस मिनट है, तो ग्यारह यहाँ पर घंटा है ना, एच के स्थान पर आपको ग्यारह लिखना है, और यहाँ जो मिनट है, मिनट के स्थान पर यहाँ पर आपको तीस लिखना पड़ेगा। तो इस तरह से आप सोल्व कीजिए, यहाँ से कोण आपको निकल जाएगा। समझ में आया है? तो फॉर्मूला आपको जल्दी से याद कर जाना है। फॉर्मूला आपका क्या रहेगा सर, इस फॉर्मूला से सारा क्वेश्चन बनेगा, इसके अलावा इसमें और कोई फॉर्मूला बताने वाले नहीं है। यहाँ तीस एच अब माइनस है ना इलेवन बाई टू एम हो जाएगा, क्लियर है। तो चलिए अब यहाँ से हम लोग अपना क्वेश्चन शुरू करते हैं। और यहाँ देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया है, पढ़िए। सबसे पहला है ना क्वेश्चन में ये कहा गया है, यदि घड़ी में पाँच बज रहा है, मतलब एक घड़ी में कितना बज रहा है बुआ, तो पाँच, तो पाँच अगर बज रहा है तो पाँच तो ऐसे रहेगा, पाँच यहाँ जीरो जीरो इस तरह से पाँच को रिप्रेजेंट करते हैं। पाँच बज रहा है तो घंटे और मिनट के सुई के बीच का कोण ज्ञात करना है। तो एक बात बताओ, कोण बराबर क्या होता है? अगर आप यहाँ पर कोण निकालना चाहते हैं, पाँच बज रहा है तो आप कैसे निकालिएगा कोण? तो कोण निकालने का फॉर्मूला जल्दी से बता दो। तो यहाँ पर कोण बराबर जो फॉर्मूला होता है, कोण निकालते हैं, उसमें होता है तीस एच अब माइनस में ग्यारह बटे टू आई इंटू एम, है ना। तो अब यहाँ पर इसको रिप्रेजेंट करो, तीस एच के स्थान पर आवर घंटा वाला कितना है बुआ, पाँच है यहाँ पर, तो यहाँ पाँच लिख देते हैं, माइनस इलेवन बाई टू आई एम कितना है, जो आप यहाँ देख लीजिए पहले, यहाँ पर बताइए मिनट कितना है, तो मिनट तो इसमें बज ही नहीं रहा है, मिनट वाला यहाँ जीरो जीरो है, तो यहाँ पर मिनट के स्थान पे जीरो कर देंगे। अब इसको सोल्व कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो कैसे इसको सोल्व कीजिएगा, ध्यान दीजिए। इसको सोल्व करने के लिए तीस में पाँच से जब गुना करेंगे तो तीस पच्चीस डेढ़ सौ है ना, तीस पच्चीस डेढ़ सौ हो गया। और यहाँ जीरो से गुना करेंगे तो टोटल टर्म यहाँ पर खत्म हो जाएगा, तो डेढ़ सौ डिग्री का यहाँ पर कोण बनेगा बुआ। टोटल कोण कितना बनेगा, डेढ़ सौ डिग्री का आपका कोण बनेगा। ठीक है, चलिए अगला एक अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। देखिए जो अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन हम लोग कैसे सोल्व करेंगे। जैसे मान लीजिए आपसे ये कहा हुआ है, क्वेश्चन जो आपको दिया गया है उस क्वेश्चन में यदि आपको ऐसा कुछ कहा जाता है, कि एक घड़ी है और इसमें तीन बज रहा है बउआ, कितना बज रहा है, तीन बज रहा है। तो बताइए कौन कितना, मिनट और घंटे वाले सुई के बीच कौन कितना बनेगा। तो अगर तीन बज रहा है तो तीन जीरो जीरो ऐसे रहा होगा, और बताइए तीन जीरो जीरो अगर रहा होगा तो आप इसको कैसे सोल्व कीजिएगा, लिखेंगे तीस एच और minus eleven by two M, ऐसे करके आपको लिख देना है, है ना। यहाँ पर क्या लिखेंगे, इस तरह से पहले फॉर्मूला लिखो। बताइए एच के स्थान पे कितना देंगे बउआ, तीन, और यहाँ एम के स्थान पे इधर कुछ बजा है नहीं, तो यहाँ जीरो, तो यहाँ जब एम के स्थान पे जीरो देंगे तो ये तो पूरा खत्म हो जाएगा आपका बसत, है ना। यहाँ पर जो आपको बचेगा तीस एच बच जाएगा। अब ये बताइए एच का मान तो तीन है, तो है ना, तीन बज रहा है तो एच का मान आपका तीन रहेगा, तो जहाँ जहाँ एच है वहाँ पर तीन रख दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो बताइए तीस इंटू एच के स्थान पे तीस, तो तीन है ना, कितना आ जाएगा आपको नब्बे, तो नब्बे डिग्री का आपका कोण बन जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन आप बना दीजिएगा। नॉर्मल से एक क्वेश्चन पहले बता रहे हैं, इसके बाद आगे और सेकंड टाइप हम लोग चलते हैं, लेकिन फॉर्मूला सेम ही रहेगा। चलिए अगर आपको चार बज रहा है बउआ, तो अगर चार बजेगा मतलब चार जीरो जीरो है तो कितने डिग्री का कोण बनेगा, तो ये बताइए मिनट वाला तो जीरो जीरो हो गया, तो मिनट वाला छोड़ दो, तो तीस एच और माइनस इलेवन बाई टू अब मिनट यहाँ पर हो जाएगा। मिनट तो जीरो जीरो है, तो मिनट वाला यहाँ जब जीरो रखेंगे तो पूरा खत्म हो जाएगा। एच के स्थान पे, घंटा के स्थान पे कितना है चार, तो यहाँ एच के स्थान पे चार रखेंगे, तो जब एच के स्थान पे वो हम लोग चार रखेंगे तो क्या आ जाएगा, तीस गुने चार आ जाएगा, तो चार तीन बारह मतलब एक सौ बीस डिग्री का कोण बनेगा। बात क्लियर है। इसी प्रकार से आगे आप सोल्व कर सकते हैं। तो यहाँ मान लीजिए कि आपको ये कहा जाए कि दो बजने पर कितना डिग्री का कोण होगा, है ना, पाँच बजने पर कितना डिग्री का कोण होगा, इस तरह से तो आप इसको आसानी पूर्वक निकाल सकते हैं। बात क्लियर है। लेकिन हाँ आगे कुछ और बताने वाले हैं, समझिए। अगर कोण का मान, यहाँ ध्यान दीजिएगा एकदम इंपॉर्टेंट नोट है, यदि कोण का मान 180 डिग्री से ज़्यादा आ जाता है तो फिर इसको सॉल्व करने के लिए उस आए कोण को 360 में से हम लोग घटा लेते हैं, है ना। मतलब क्या है, जिसे मान लीजिए आपको ये कहा जाता है कि एक सुई है, ध्यान दीजिएगा, या एक घड़ी है और घड़ी में आपको आठ बज गया है, घड़ी में कितना बज रहा है, आठ बज रहा है, तो आठ जीरो जीरो है। तो जब आठ जीरो जीरो है बउआ, तो एक, एक बात बताओ, इसको सोल्व कैसे करोगे? तो सोल्व करने के लिए कोण अगर आपको ज्ञात करना है तो कोण ज्ञात करने के लिए आप फॉर्मूला लगाइएगा, है थर्टीन एच और minus eleven by two M. बताइए इस बार एम का वैल्यू तो यहाँ जीरो दिले है, तो एम अगर जीरो यहाँ जीरो रखेंगे गुना करेंगे तो टोटल खत्म हो जाएगा। आपका आया कितना जो देख लीजिए, तो आया थर्टी एच। अच्छा यहाँ पर देखिए कितना बजने के लिए बोला है, आठ बजने के लिए। जो क्वेश्चन है यहाँ पर बउआ, ये क्वेश्चन में कितना बजने के लिए बोला है, आठ बजने के लिए। तो जहाँ जहाँ एच है उसके स्थान पर आठ रखेंगे, तो आठ रखिएगा तो क्या आ जाएगा बताइए, यहाँ आ जाएगा तीस गुने आठ, है ना, इधर तो सब जीरो हो गया था, तो आठ तीन चौबीस कितना आ गया, दो सौ चालीस डिग्री। लेकिन आपको ये कह रहे हैं यहाँ जो आंसर आपको आवेगा वो ध्यान रखना, clock के कंडीशन में जो भी आंसर आता है वो हमेशा 180 डिग्री से छोटा होना चाहिए, चाहे 180 डिग्री होना चाहिए। तो ये 180 से तो बड़ा हो गया है, तो जब 180 से बड़ा हो जाए तो आंसर में हम लोग देखिए क्या करेंगे, जैसे कितना आया है यहाँ पर तो यहाँ पर आ गया आपका 240, तो 240 आपको नहीं लिखना है, 180 से बड़ा है तो क्या कीजिएगा कि 360 में से 240 को घटा लेना है, है ना। घटाने के बाद जो आ जाए वो आपका आंसर हो जाएगा। तो जल्दी से इसको घटा के देख लीजिए क्या आता है। यहाँ जीरो हो जाएगा, यहाँ दो हो जाएगा, यहाँ एक आ जाएगा, तो 120 डिग्री आपका वास्तविक आंसर रहेगा। बात क्लियर है, 120 डिग्री आपका आंसर। ध्यान रखो, अगर जब भी कभी कोण का मान 180 से बड़ा हो तो इस जो कोण वास्तव कोण निकालने के लिए 360 में से इस आए हुए कोण को हम लोग घटाते हैं। बात क्लियर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, उससे आपको और अच्छा से क्लियर हो जाएगा। जैसे मान लीजिए आपसे ये कहा जाए कि एक घड़ी है, घड़ी में बउआ लोग 10 बज रहा है, घड़ी में कितना बज रहा है, 10। तो 10 बज रहा है तो बताइए जो घड़ी में यहाँ पर 10 बज रहा है वो मिनट और घंटे के सुई के बीच का कोण कितना बनेगा। तो कोण निकालने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, करना क्या है, तीस एच माइनस ग्यारह बटे दो एम फार्मूला का प्रयोग आपको करना है। ये तो फार्मूला होता है। एम वाला यहाँ पर बताओ, ये मिनट वाला कितना है बउआ, जीरो है, तो मिनट जीरो है तो ये तो खत्म हो जाएगा आपका मिनट। यहाँ जब जीरो रखेंगे गुना करेंगे तो काम खत्म हो जाएगा, बचा आपका कितना, तीस एच। तो यहाँ बताइए एच के स्थान पे कितना है बउआ, यहाँ देख लो एच है ना, एच के स्थान पे कितना है दस। यहाँ जो एच है बउआ, इस घंटा वाला जो यहाँ पर सुई है तो घंटा के लिए यहाँ पर कितना दिया है, दस दिया है। तो जहाँ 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 एच है वहाँ पर दस रख दो। तो जब आप इसको यहाँ पर जब आप दस रखने जाइएगा तो क्या हो जाएगा बताइए, जब दस रखिएगा एच के स्थान पर तो यहाँ पर आपका आंसर क्या आ जाएगा, तीस गुने दस बराबर हो जाएगा तीन सौ। लेकिन ये बात बताइए, तीन सौ जो डिग्री आपका आया है ये तो एक सौ अस्सी से बड़ा है, तो क्या करेंगे बताइए, तो तीन सौ साठ में से तीन सौ को घटा लेना है, जैसे ही घटावेंगे तो साठ डिग्री आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ तक की चीज़ें आपको क्लियर हो गया होगा, समझ में आया है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या आपको है, यहाँ समझिए, यहाँ तक आपको क्वेश्चन बन गया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ध्यान ध्यान दीजिए। इस बार आपको ये कहा है कि एक घड़ी है और उस घड़ी में पाँच बज के दस मिनट हो रहा है बउआ, ध्यान दो, घड़ी में कितना बज रहा है, पाँच दस हो रहा है। तो पाँच दस हो रहा है तो इसके बाद आपको घंटे और मिनट के सुई के बीच का कोण ज्ञात करना है। कोण बराबर फॉर्मूला क्या होता है, तो होता है सर तीस एच और माइनस ग्यारह बटे दो इंटू एम। वैल्यू रखो, इसमें वैल्यू रखेंगे तीस, जहाँ जहाँ एच है आवर के स्थान पे पाँच हो जाएगा था पाँच रख दिए हैं, माइनस ग्यारह बटे दो, और जहाँ जहाँ ए में मिनट है मिनट के स्थान पे दस रखेंगे तो मिनट वाला सुई के स्थान पे दस रख दिए हैं। अब ये बात बताइए इसको कैसे आप सोल्व कीजिएगा, इसको सोल्व करने के देखिए किस प्रकार से इसको सोल्व करते हैं, ध्यान दो। इसको सोल्व करने के लिए हम लोग को करना क्या है, सबसे पहले तो ये कट जाएगा वो के, के बारे में पाँच बार में, और यहाँ पर जब इसको गुना करेंगे तो पंद्रह पंद्रह सॉरी हाँ यहाँ पर मतलब एक जीरो बैठेगा तो पंद्रह यहाँ पर आ जाएगा और एक डेढ़ सौ आ जाएगा, माइनस ग्यारह पच्चे पचपन आ जाएगा। तो बताइए डेढ़ सौ में से अगर पचपन घटा लेते हैं तो हम लोगों को कितना आ जाएगा बउआ, पंचानवे डिग्री आ जाएगा। तो ये पंचानवे डिग्री आपका आंसर हो गया है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है बउआ कि अगर इस तरह के क्वेश्चन आपको देता है, ऐसा अगर क्वेश्चन आपको दिया रहेगा तो सबसे पहले फॉर्मूला लगाओ। घंटा वाला जो सुई यहाँ पर है बउआ एच, तो एच यहाँ पाँच है, मिनट वाला कितना है दस है। वैल्यू रखो और वैल्यू रख रख के इसको आप आराम से सोल्व करते जाइए, है ना। वैल्यू रखिए, रख के इसको सोल्व कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। बात क्लियर है। एक और क्वेश्चन है बउआ, इस बार कहा गया है कि घड़ी है और घड़ी में छः बजकर, घड़ी में दिया गया है कि छः बजकर बीस मिनट हुआ है। घड़ी में कितना हुआ है बउआ, छः बज के बीस मिनट घड़ी में हुआ है। तो घंटे और मिनट के सुई के बीच का कोण कितना बनेगा, ये आपसे पूछा गया है। आप इसको आसानी पूर्वक खुद खुद ही बना सकते हो, है ना, कोई विशेष नहीं है। तो कोण ज्ञात करने का फॉर्मूला जल्दी से बोलो। तो कोण ज्ञात करने के लिए होता है क्या, थर्टी एच और माइनस इलेवन बाई टू क्या बउआ एम, है ना। चलो जल्दी से इसमें वैल्यू रख देना है। तो एक बात बताइए, जहाँ जहाँ एच है आवर के स्थान पे कितना रखेंगे, छः, तो आ गया तीस गुने छः माइनस ग्यारह बटे दो और गुने एम के स्थान पे कितना है, है ना, बीस है, तो यहाँ पर बीस रख देंगे। इसको आराम से आप सोल्व कर लीजिए, आपका आंसर हो जाएगा। तो जब इसको सोल्व करने जाएंगे बउआ तो क्या क्या आएगा बताइए। यहाँ जब सोल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, छौतिया अठारह, मतलब यहाँ तो एक सौ अस्सी आपका आ गया है, माइनस इक्के बार में कटेगा बउआ, यहाँ दस बार में कटेगा, तो ग्यारह में दस से गुना करेंगे तो आ जाएगा एक सौ दस। तो बताइए अगर यहाँ पर घटाइएगा तो टोटल घटा के कितना आ जाएगा, सत्तर डिग्री आपका आंसर आ जाएगा, है ना। एक सौ अस्सी में से एक सौ दस को घटाएंगे तो सत्तर डिग्री आपका कोण हो जाएगा। तो एक बात बताइए, इस तरह के क्वेश्चन में अब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, एकदम नॉर्मल सा है। वीडियो लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ इसको शेयर करना है, ठीक है। चलिए अब आगे क्वेश्चन देखिए, एक और क्वेश्चन यहाँ पर आपको लिख रहे हैं और इस बार जो क्वेश्चन दे रहे हैं बउआ, यहाँ देखो क्या है, दस बजकर बीस मिनट है। ध्यान दो यहाँ क्वेश्चन क्या है, दस बजकर बीस मिनट। आप इसको खुद सोल्व कर सकते हो, पहले वीडियो को रोक के आराम से इसको सोल्व कर लो, है ना, पेन पेपर लेकर सोल्व कीजिए। और जब ये सोल्व हो जाए ना, इसके बाद फिर आगे इसको मिलाइएगा कि आप सही बनाए हैं या गलत बनाए हैं। तो थोड़ा ध्यान से ज़रा देखिए तो इसमें क्या कंडीशन किस प्रकार से लगेगा। बउआ ये बताओ कोण बराबर फॉर्मूला क्या होता है, तो सर थर्टीन एच और minus eleven by two M formula तो ये आपका होता है, है ना, थर्टीन एच और माइनस में इलेवन बाई टू एम होता है। अब थोड़ा सा इसको ध्यान दो, एक बात आप पहले ये बताइए सर, यहाँ ध्यान दीजिए, एक बात पहले ही बताइए कि जहाँ जहाँ एच है इस एच के स्थान पर हम लोग क्या लिखेंगे, जहाँ जहाँ क्वेश्चन में आपको एच दिया है तो एच के स्थान पर आपको कितना लिखना है, तो एच के स्थान पर तो आपको दस लिखना है, तो यहाँ पर दस दिया गया है, एच के स्थान पर दस लिखेंगे। तो ये आ गया थर्टीन अगुने दस minus eleven by two into M के स्थान पे कितना लिखना है, बीस है, तो एम के स्थान पे हम लोग को यहाँ पर बीस लिख देना है। बात क्लियर है। अब इसको आराम से सोल्व कर लो, सोल्व करने के बाद आपका आंसर आ जाएगा। तो जब इसको सोल्व करने जाइएगा तो यहाँ तो आपको तीन सौ आ जाएगा बउआ, यहाँ जो वैल्यू आएगा तीस में अगर हम लोग दस से गुना करते हैं तो वैल्यू कितना आएगा तीन सौ माइनस, ये बताइए दो से के बार में कटेगा बउआ दस बार में, तो ये कितना आ जाएगा एक सौ दस, एक सौ दस तीन, तीन सौ में से अगर एक सौ दस को घटाते हैं तो क्या बचेगा बताइए, अगर तीन सौ, तीन सौ में से एक सौ दस घटाते हैं तो कितना बचेगा, तो बचेगा बउआ एक सौ कितना नब्बे, है ना। यहाँ पर बताइए दस में यहाँ पर कितना हो जाएगा, जीरो में से जीरो घटाएंगे तो जीरो, यहाँ दस में से अगर दस है इस है ना, एक दस पैंचा लेंगे तो दस में से एक घटाएंगे तो नौ बचेगा, यहाँ बचा दो, तो दो में से एक घटा एक सौ नब्बे आ गया है। अब एक बात बताइए, एक सौ नब्बे जो है बउआ एक सौ अस्सी से बड़ा है कि नहीं? हाँ सर एक सौ अस्सी से तो बड़ा है, तो एक सौ नब्बे तो कभी आंसर होगा ही नहीं। अब इसको आंसर को सही करने के लिए हम लोग को करना क्या है जी समझिए, अगर आंसर आप सही करना चाहते हैं तो आंसर को सही करने के लिए सबसे पहले इसको तीन सौ साठ में से जो यहाँ पर है ना तीन सौ साठ में से एक सौ नब्बे को रिड्यूस करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा। तो घटावेंगे तो टोटल बचेगा कितना बउआ, यहाँ बताइए सत्तर है ना, सत्तर, देखिए इसको आराम से जीरो हो जाएगा, सोलह में से नौ घटाओ सात बचेगा, और यहाँ है तीन, तो एक पैंचा लिए थे तो दो हो गया, दो में से एक घटाएंगे तो एक, तो टोटल जो आपका यहाँ पर आंसर रहेगा एक सौ सत्तर डिग्री होगा, ये एक सौ सत्तर डिग्री आपका आंसर आ जाएगा। तो एक बात बताइए, यहाँ तक के क्वेश्चन में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस तरह के क्वेश्चन आपको बन जाएगा। इसमें इंपॉर्टेंट बात आपको ये समझावल गया है बउआ कि अगर एक सौ अस्सी डिग्री से ज़्यादा रहे, है ना, जो कोण आप निकाले हैं और एक सौ अस्सी से ज़्यादा हो जाए, तो जब भी कभी एक सौ अस्सी से ज़्यादा रहेगा तो कुछ आपको करना ही नहीं है, केवल उस वैल्यू को हम लोग तीन सौ साठ में से कुछ ही करेंगे, घटा लेंगे। जैसे यहाँ एक सौ नब्बे आया है तो इसको सोल्व करने के लिए कुछ ही करेंगे, एक सौ अस्सी से बड़ा है तो बड़ा है तो क्या करना है, उसको तीन सौ साठ में से घटा लो, आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ तक में आपको कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको देखिए टोटल तीन पार्ट पढ़ा दिए हैं, तीन भाग इसका हो गया है, और तीनों भाग में clock से संबंधित बउआ, clock से संबंधित जो भी क्वेश्चन है टोटल करवा दिए हैं तीन पार्ट में, ठीक है। तो इसको आप एकदम पूरी ढंग से इसको कंप्लीट कर लीजिए, एकदम बेसिक सा थ्योरी से समझा रहे हैं, कोई नया चीज़ आपको नहीं बता रहे हैं, ठीक है ना। अच्छा एक बात और है, कभी कभी कोण आपको माइनस में आ जाता है बउआ, कभी कभी जो कोण रहता है ना आपको माइनस में आ जाता है, ध्यान दीजिएगा, कभी कभी कोई कोण आपको माइनस में आ जाता है तो हम लोग क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन में आपसे ये कहा जाता है कि एक बज के तीस मिनट हो रहा है, एक बज के कितना हो रहा है बउआ, तीस मिनट हो रहा है। तो बताइए क्या इसमें क्या मतलब कोण कितना बनेगा। तो एक बात बताओ, अगर कोण आपको ज्ञात करना है तो हम लोग लिखते क्या है फॉर्मूला बुआ, तो लिखते हैं thirteen H minus eleven by two M, ये है। बताओ तीस और एच के स्थान पे कितना लिखेंगे, एच के स्थान पे आवर के स्थान पे वन है तो into one minus eleven by two, और एम के स्थान पे बोलो मिनट वाला सुई कितना है, तीस है, तो यहाँ तीस लिख देंगे। अब यहाँ पर जरा समझिए, इसको सोल्व करते हैं, देखते हैं क्या आता है। तो जब इसको सोल्व करने जा रहे हैं हम लोग बउआ, तो तीस में एक से गुना करो, यहाँ तो तीस आ जाएगा, माइनस जब यहाँ काटेंगे तो यहाँ आएगा पंद्रह, पंद्रह बार में पंद्रह में ग्यारह से गुना करेंगे तो आ जाएगा एक सौ पैंसठ। अब अगर इसको आप घटाइए तो माइनस में एक सौ पैंतीस आपका बचेगा बउआ, माइनस में एक सौ पैंतीस बचेगा, है ना। बताइए तीस में से अगर एक सौ पैंसठ को घटाते हैं तो माइनस में हम लोग को कितना बच रहा है, देख लीजिए, तो माइनस में एक सौ पैंतीस बचा है। एंगल कभी माइनस में होता नहीं था, अगर कभी माइनस में सोल्व करने के बाद आ जाए बउआ तो इसको प्लस में ही आपको 135 डिग्री लिख देना है। अगर माइनस में भी रहे ना तो उसको माइनस हटाइए और प्लस में कहने कि 135 डिग्री का कोण बना है। बात क्लियर है? तो माइनस भी रहेगा तब आपको कंप्लीट है। चलिए ठीक है, तब इसको रहने देते हैं और नेक्स्ट अगला वाला वीडियो हम लोग देखते हैं। ठीक है, इसको लाइक कर दीजिए वीडियो को, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।